हेलो गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस नए चैनल में। और आज है फ़र्स्ट जनवरी यानी 2023 आ चुका है। तो मेरी तरफ़ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। और ये मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है। मैंने लाइफ में पहली बार कुछ ऐसा वीडियो शूट कर रही हूँ व्लॉगिंग टाइप से। तो उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस ज़रूर करें, जिससे कि मैं जब भी वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज है साल का पहला दिन, सुबह के बज रहे आठ और मैं यहाँ नहा धोवा के अच्छे से रेडी हो गई हूँ। मैंने एक बहुत ही सिंपल सा वाइट कलर का सूट डाला है, उसके साथ पिंक कलर का दुपट्टा डाला है। फिर हमारी गाड़ी नीचे आ चुकी है, मेरे हस्बैंड बोल रहे चलो चलो लेट हो रहा है। और ये है मेरी छोटी सी बेटी जो कैमरा देख के बहुत ही खुश हो जाती है। और साथ ही ये मुझे बोल रही मम्मा मुझे गाड़ी में आगे बैठना है, पीछे बैठना है, ये पूरी तरह से कंफ्यूज है। तो गाड़ी आ गई हमारी, गाड़ी में हम बैठ गए हैं और ये हमारी फ्रेंड है, उनके हस्बैंड और ये छोटा सा उसका बेटा है। तो हम सब साथ में जा रहे हैं और ये मेरे बेटा है, देखिए ये कैसे बड़ी बड़ी आँखें करके देख रहा है, ये शौक में चला गया कि पता नहीं ये लोग मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं। एक्चुअली ये सोया हुआ था तो फटाफट मैंने इसे रेडी किया और नीचे लेके आ गई। और ये जो आप ब्रिज देख रहे हैं ना, ये हैदराबाद का बहुत ही फेमस ब्रिज है, दुर्गम चेरू ब्रिज। ये रात में बहुत ही अच्छा लगता है दिखने में, क्योंकि इसमें जो लाइट जलती है ना काफ़ी अच्छे लगते हैं। एक्चुअली मैंने नज़दीक से लिया ना, इसलिए कैमरा में अच्छे से पूरी तरह से कवर नहीं हो पाया। दूर से देखो ना तो ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा लगता है। मंदिर हमारे घर से ना छः से सात किलोमीटर दूरी पे था, इसलिए हम सब इकट्ठे एक कार में गए और ये मंदिर हम पहुँच गए हैं। मंदिर का नाम है Sri Venkateshwara Swamy temple TTD Jubilee Hills और ये एंट्री गेट, मेन गेट यही है, हम यहाँ से इंटर करेंगे। और अब हम यहाँ से अंदर जाएँगे। मेरा बेटा ना अभी सो रहा अपने पापा के पास, क्योंकि वो दिन को अच्छी तरीके से सोता है और रात को तो पूरी रात जगता है। और आप ना इस तरह नहा धोआ के सुबह सुबह मंदिर आओ ना, काफ़ी अच्छा लगता है। और ख़ास करके ऐसी जगह जहाँ आपको चारों तरफ अच्छी हरियाली मिले देखने को ना, तो बहुत अच्छा लगता है। मेरी बेटी भी बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। फिर हमें यहाँ जूते चप्पल उतारने पड़े, क्योंकि मंदिर जाना है अंदर में तो जूते चप्पल तो उतारने ही पड़ेंगे। तो यहाँ जूते चप्पल उतारने के थे, तो हम सब यहाँ पे जूते चप्पल उतार के जा रहे हैं। मंदिर जाने के लिए सबसे पहले तो सीढ़ियों पे चढ़ना होगा। और फिर हमने यहाँ पे थोड़ा सा प्रसाद कुछ लिया। प्रसाद में था एक नारियल और ढेर सारा तुलसी का पत्ता और थोड़े फूल, क्योंकि बालाजी में ना बहुत सारे तुलसी के पत्ते चढ़ते हैं। और ये है मंदिर का प्रवेश द्वार कह सकते हैं आप इसे, जो इसके अंदर जाने के बाद भी एक टेंपल है, वहाँ पे है भगवान जी मिलेंगे। ये है अंदर जाने का रास्ता।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी लंबी लाइन है, काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा भीड़ था क्योंकि आज फर्स्ट जनवरी है, इसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। और एक चीज़ और बात है कि यहाँ पे मंदिर अंदर जाने से पहले ना नारियल यहीं पे तोड़ना होता है, हाफ नारियल आप यहीं पे छोड़ दो और हाफ नारियल आप अंदर लेके जाओ। और आप नीचे का व्यू देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा पूरा, ऊपर से देखो ना व्यू तो बहुत अच्छा लगता है। और नीचे पार्किंग है कार और बाइक की, जो कार और बाइक से आते हैं ना वो नीचे पार्क करते हैं। और ये देखिए इधर भी कुछ लोग लाइन पे खड़े हैं, जो नीचे कार पार्किंग करके आते हैं ना वो इधर से नीचे से डायरेक्ट सीढ़ी जाती है ऊपर, उधर आ सकते हैं। और हम यहाँ अंदर आ गए हैं मंदिर के अंदर। ये अंदर भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा। इसके बाद भी एक अंदर में मंदिर है, वहाँ पे भगवान जी। और हमें यहाँ पे मना किया जा रहा है कि आप वीडियो ना बनाएं, फ़ोटो ना <laughs> करें, कैमरा ऑन ना करें, पर मैं थोड़े थोड़े वीडियो बना लेती हूँ। अच्छा लगता है ना कहीं जाओ तो थोड़े थोड़े वीडियो बना लो, वो मेमोरी हमेशा के लिए हमारे पास रह जाता है। और ये देखिए पूरा यहाँ पे फ्रेश फ्लावर से अच्छे से पूरे मंदिर को डेकोरेट किया जा रहा है। बहुत सुंदर लगा था मंदिर अंदर से, काफ़ी अच्छा था। यहाँ ना फ्रेश फ्लावर की खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी और मैं वीडियो ज़्यादा अंदर तक नहीं बना पाई क्योंकि अंदर कैमरा अलाउड नहीं था, काफ़ी ज़्यादा भीड़ था कि आप कैमरा फ़ोन ऐसा निकालो ना तो डर है कि कहीं गिर जाए या चोरी हो जाए, तो इसलिए मैंने नहीं बनाया। और ये क्रिसु अभी जगा हुआ है, मेरे पास आ गया, ये भी बहुत अच्छी तरीके से देख रहा है कि मैं कहाँ पे हूँ। और मैं ना अंदर में थोड़ा सा वीडियो बनाई हूँ ऊपर का। ये देखिए ऊपर का डेकोरेशन बहुत अच्छा, ये पूरा फ्रेश फ्लावर से बनाया गया है। और ये जो आप सामने गेट देख रहे हैं ना, बस यहीं पे है अंदर में भगवान जी। हमने भगवान जी के अच्छे से दर्शन किया, अच्छे से हमारा दर्शन हो गया। फिर बाहर निकलते वक्त हमें मिला प्रसाद, और ये प्रसाद आप कह सकते हैं ये वाइट खिचड़ी है, काफ़ी अच्छा था, बहुत स्वादिष्ट लगा खाने में। मेरी बेटी यहाँ खा नहीं रही है, मेरे हस्बैंड खा रहे हैं, वो बोल रहे आओ मैं तुम्हें खिला देता हूँ, वो नहीं खा रही है। वो बोल रही नहीं मुझे ज़ोरों से भूख लगी है, मुझे बाहर खाना है, कुछ अच्छा खाना है, मुझे ये नहीं खाना है। एक चीज़ मुझे अच्छा लगा ना कि आप मंदिर से बाहर निकलो ना तो ये नीचे में इस तरह साइड साइड में थोड़े से घास है, लोग बैठ सकते हैं इसमें, रेस्ट करें थोड़ा सा जो थक गए हैं। फिर यहाँ पे फ्लावर देख के ना मेरी बेटी खुश हो गई, बोली मम्मा मेरा एक फ़ोटो खींच दो। तो मैंने उसका बहुत सारा फ़ोटो लिया, बहुत सारा वीडियो लिया, वो बहुत खुश हो गई क्योंकि उसे फ्लावर बहुत पसंद है। और ये जो सामने आप मंदिर देख रहे हैं ना, ये गणपति का मंदिर है और ये कांच में आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भगवान हैं। तो ये जो सामने है वो बजरंगबली है, वो ये बीच में है वो गरुड़ है, गरुड़ भगवान है। और ये साइड में पता <laughs> नहीं कौन से भगवान है, एक्चुअली मुझे कैमरा में अच्छे से मुझे दिखा भी नहीं ऐसे में भी कौन से भगवान है।
फिर हमने यहाँ बहुत सारे फ़ोटो क्लिक करवाए, बहुत सारे वीडियोस बनाए और क्रिसु भी यहाँ जगा हुआ था। तो मेरे हस्बैंड बोले, चलो तुम सब सारे बैठ जाओ, मैं अच्छे अच्छे फ़ोटो क्लिक कर देता हूँ। ये मेरी बेटी आ गई। ये बहुत ज़्यादा सैड हो रही थी क्योंकि ये बहुत थक गई थी। हम सभी थक गए थे क्योंकि लाइन में बहुत ज़्यादा खड़ा रहना पड़ा। फिर हमें यहाँ दस से पंद्रह मिनट अच्छे से रेस्ट किया। फिर रेस्ट करने के बाद हम चले ये गणपति मंदिर जो हमारे पीछे है। और अब हम गणपति जी के मंदिर के अंदर जा रहे हैं और सामने हमें क्या दिखा? मूसक जी। कहते हैं मूसक जी के कान में कुछ कहो ना तो वो सारी विश पूरी हो जाती है, क्योंकि वो जाके गणपति जी को कहते हैं, गणपति जी यूँ चुटकी में हमारी सारी विशेष पूरी कर देते हैं। और ये है मेन टेंपल, यहाँ पे है भगवान जी। और ये मैंने सामने से आपको जो दिखाया था प्रवेश द्वार, ये है द्वार। तो ये ऊपर से अच्छे से दिख रहा था तो मैंने सोचा चलो मैं इसे भी वीडियो में कैप्चर कर लेती हूँ। और यहाँ गणपति मंदिर में भी ना काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। तो यहाँ पे भी अच्छे से हमारा दर्शन हो गया है। यहाँ पे हम दर्शन करके अब हम निकल रहे हैं यहाँ से। अभी ना यहाँ दोपहर के बारह बज चुके हैं और मेरी बेटी बहुत ज़्यादा सैड हो गई है क्योंकि उसे लग गया है भूख और हमारा दर्शन भी बहुत ही अच्छे से हो गया बालाजी का। वैसे विष्णु जी को ही बालाजी कहते हैं और मेरी बेटी यहाँ बोल रही, पापा मुझे गोदी ही लो। ये देखिए उसका फेस बहुत ज़्यादा उतर गया है। तो अब हम चलते हैं घर की ओर। तो उससे पहले हम सबको खाना खाना है, लग गया था भूख काफ़ी ज़ोरों से। तो हम किसी एक छोटे से रेस्टोरेंट में रुके थे खाना खाने के लिए। और ये बच्चे ना दोनों कहीं पे जाओ ना बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं, खेलते बहुत ज़्यादा है। और ये देखिए, मैंने ना खाना का वगैरह का ऐसा कैप्चर नहीं किया क्योंकि कृष्ण भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था, वो गोदी में था ना तो मैंने उसे इस तरह बेंच में भी लिटा दिया है और वो थोड़ा हंस रहा था, खेल रहा था। तो मैंने ज़्यादा नहीं कैप्चर कर पाई क्योंकि इसे भी भूख लग गया था। ये काफ़ी टाइम से भूखा भी था, ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा खुश हो रहा अपने पापा को देखकर, इसके पापा इसे बात कर रहे हैं, इसे बात करो ना, ये काफ़ी अच्छे से बात करता है, काफ़ी अच्छे से खुश हो जाता है ये। और यहाँ पे हम सब खाना वगैरह खा लिए, खाना खाने के बाद डायरेक्ट हम यहाँ से घर के लिए निकल चुके और ये मेरी बेटी मेरी गोदी में सो गई, काफ़ी ज़्यादा थक गई थी, एक्चुअली हर कोई थक गया था, तो हम घर के लिए निकलते हैं।
अभी हम लोग घर पहुँच चुके हैं, बज रहे शाम के पाँच। एक्चुअली हम लोग तो काफ़ी पहले पहुँच गए थे, पर काफ़ी ज़्यादा थकने की वजह से सब सो गए आके और क्रिसव भी बहुत ज़्यादा रोने लगा था, जिसकी वजह से मैं आगे का वीडियो शूट नहीं कर पाई। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अभी थोड़ा शूट कर लूँ। और ये देखिए, ये अभी सो रहा है, मैंने इसे सोफे पे ही अच्छे से सुला दिया है। ये पता नहीं अब उठेगा कि क्या। हमारा आज का दिन ऐसा गया, आपका न्यू ईयर कैसा गया मुझे बताइएगा ज़रूर। और कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आज का ये मेरा वीडियो कैसा लगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को साथ ही सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। तो मैं वीडियो का यहीं पे अंत करती हूँ, मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।